आप सब का बहुत बहुत स्वागत है इस वीडियो के माधियम से मैं आपको अपडेट कर दूँ जैसे कि आप सब लोग जानते कि निश्टा की थर्ड फेस की जो ट्रेनिंग है निश्टा 3.0 FLN Foundation, Literacy and Numeracy जो की 1st October 2021 से स्टार्ट हो रही है जिसमें सभी pre-primary से लेके प्राइमरी क्लासेस तक जितने भी टीचर्स एंगेज हैं चाहिब गोर्मेंट स्कूल के हैं प्राइवेट स्कूल के हैं उनके लिए ये ट्रेनिंग मेंडेटरी है तो JKSCRT ने जो दो कोर्सेस पहले जो हम 1st October से उनको जोइन कर सकते हैं उनके लिंक दिक्षा प्लाटफार्म पे लाइव कर देंगे हैं जोइन करने से पहले आपने किन चीजों का खास क्याल रखना है जो मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ आपने अपने फोन से प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है अगर आप एंड्रोइट फोन यूज करते हैं अगर आप एपल फोन यूज करते हैं तो आपने एपल स्टोर को ओपन कर लेना है और उसकी सर्च बार में आपने टाइप कर देना है दिक्षा simply आप दिक्षा टाइप करेंगे तो आपके सामने एक लिंक आएगा दिक्षा platform for school education आपने इस पे क्लिक कर देना है जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे फोन में दिक्षा जो है एप पहले से डाउनलोड है अगर डाउनलोड है तो जहां पे आप देख सकते हैं अभी अपडेट नहीं है तो सबसे पहले आपके फोन में जो भी दिक्षा एप पहले की इंस्टॉल है आपने उसको जहां से अपडेट कर लेना है लेकिन इस चीज को आपने एंस्टॉर करना है कि आपने अपनी जो पहले वाली दिक्षा की आईडी और पास्वर्ड है उसी से आपने लॉग इन करना है आपने जो 18 मॉडियूल पहले की किये हैं और 12 मॉडियूल जो आप इस ट्रेनिंग में करने जा रहे हैं टोटल जो 30 मॉडियूल आपने सेम आईडी से ही करने है अगर किसी ने अभी तक रजिस्टर नहीं किया है आप मेरे वीडियो के कमेंट बक्स में कमेंट करें मैं रिजिस्टर कैसे करते हैं उसके उपर एक वीडियो बना जो मेन इंटरफेस है वो जहाँ पे open होना आपके सामने start हो जाएगा तो आपके सामने जहाँ पे देख सकते हैं हमारे सामने जो दिक्षा आप है वो जहाँ पे open हो जुकी है क्योंकि जहां पे मैंने अपना जो profile है वो पहले से update कर दिया है अगर आपके profile को update करने के लिए बोला जाएगा तो आपने one by one अपने सारे profile को update है आपको एक profile का icon दिखेगा आपने इस पे click कर देना है and sure करना है कि आप क्या इस में login हो जा नहीं हो तो जहां पे आप देख सकते हैं आपका जहां पे पूरा profile शो होगा आपका name आपका school उसके बाद जो भी content preference है वो जहां पे आपको जहां पे show हो जाएगी next आप जहां पे देखेंगे आपकी सारी detail इसमें आ जाएगी तो आप अपने profile को कभी भी जहां से update कर सकते हैं अब हम देखेंगे कि आप इन courses को कैसे join करेंगे तो उसके लिए हम फिर से main screen पे आ जाते हैं तो simply आपने जहां से क्या करना है आपको जहां पे right side पे एक search icon आइ देखेंगे कि तो JK लिखने के बाद आपने simply जहां पे F L N foundational literacy and numeracy आपने इसपे एसे ही click करके आपने search करने के बाद जहां पे आप देख सकते हैं JK F L N के जितने भी courses होगे वो जहां पे आपके सामने आ जाएंगे तो जहां पे आप देख सकते हैं आपके सामने जो courses हैं वो से पहले हम देखेंगे कि हमारा जो course इसमें से जो हमें 1st October से जो join करना है वो कौन सा course है तो जहाँ पे आप देख सकते हैं Introduction to FLN Mission तो इसी तरह से Next आप देख सकते हैं Shifting to the Competency Based Education तो जैसे आप इस link पे click करेंगे link पे click करने के बाद आपके सामने पूरे course का जो overview है वो जहाँ पे आ जाएगा तो जैसे ही आप जहाँ पे join पे click करेंगे आप जहां पे देख सकते हैं, जैसे आप जहां पे जोइन पे क्लिक करते हैं, जोइन पे क्लिक करने के बाद जहां पे आपको एक मेसेज आएगा, कि इस course का जो batch है, वो 1st October से start हो रहा है, और आपने इस course को 25th October 2021 तक जोइन कर सकते हैं, और इस course को completion की जो date है, वो 31st October तक आप इस course को complete कर सकते हैं तो जहाँ पर आप देख सकते हैं completion date जहाँ पर बताया गया कि course end कब होगा तो इस तरीके से अगर आप दूसरे course को जहाँ से join करना चाहते हैं तो simply आपको फिर से back आना पड़े हैं आप मुझे अपनी कोई भी problem जो होगी मों मेरे वीडियो के comment box में comment करके बताएं मैं कोशिश करूँगा कि आपकी उस problem को जलती से जलती हल करूँ इसके साथ साथ मैं आपको बता दूँ कि अगर अपने आपको register नहीं किया है दिक्षा पे तो आज last date है तो आप अपने आपको register कर लें अगर आप register नहीं कर सकते हैं आपको नहीं पता चलता है तो आप मेरे वीडियो के comment box में comment करें मैं इसके उपर एक dedicated video लेके आजाऊंगा कि अगर आप first time दिक्षा अप पे अपने आपको register करना चाहते हैं तो आपको registration करने में कोई problem आ रही है मैं already इसके उपर वीडियो बना चुका हूँ उस वीडियो का link भी मैं इस वीडियो के description box में दे दूँगा so that आप उसे दे के अपनी registration आज की date में complete कर लें so that कल से आप इन courses को join कर सारा process अच्छे से समझ आ गया होगा तो चलिए आप सब का बहुत बहुत शुक्रिया मिलते हैं जल्दी एक new update के साथ